हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। WWE और रेसलिंग से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे YouTube channel S S live TV India को सब्सक्राइब करें और पास आए बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो को लास्ट तक देखें बिना स्किप किए। WWE Draft 2023 तीन टीमें जिन्हें तोड़कर अलग अलग ब्रांड में भेजा जा सकता है। WWE Draft 2023 बेहद करीब आ गया है, जो इस समय प्रो रेसलिंग फैंस के लिए बड़े आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। सबकी नज़रें इस बात पर टिकी होंगी कि Roman Reigns, Brock Lesnar और कोडी रोड्स जैसे नामी सुपरस्टार को इस बार किस ब्रांड में भेजा जा सकता है। पिछले एक साल की स्टोरी लाइन को देखते हुए ड्राफ्ट में टैग टीम भी चार चांद लगा रही होंगी, लेकिन ऐसी कई टॉप टीम हैं जिनके ड्राफ्ट में अलग होने की उम्मीद की जा रही है। इसलिए इस आर्टिकल में आइए जानते हैं उन तीन टीमों के बारे में जिन्हें WWE Draft 2023 में अलग किया जा सकता है। WWE Draft 2023 में द स्ट्रीट प्रॉफिट्स को अलग किया जा सकता है। मोंटेज फोर्ड और एंजेलो डॉकिंस की team the Street Profits NXT के दिनों से ही एक साथ काम करती आ रही है और इस दौरान उन्होंने टैग टीम चैंपियनशिप भी जीती है। मगर पिछले कुछ महीनों की बात करें तो खास तौर पर मोंटेज फोर्ड को एक सिंगल्स रेसलर के रूप में दिखाने की कोशिश की गई है। WWE Draft 2023 से कुछ दिन पहले ही कहा गया था कि इस बार ड्राफ्ट में टीमों को भी अलग किया जा सकता है। उनके अलग होने की खबरें इसलिए भी तूल पकड़ रही हैं क्योंकि WWE ने भी एक हालिया इवेंट में फोर्ड और डॉकिंस के अलग होने के संकेत दिए थे। फोर्ड और डॉकिंस दोनों ने अभी तक सिंगल्स मैचों में अपने प्रदर्शन से सबको प्रभावित किया है, इसलिए देखना दिलचस्प होगा कि उन्हें अगर ड्राफ्ट में अलग किया गया तो उन्हें किस तरीके से बुक किया जाता है। अल्फ़ा अकादमी अल्फ़ा अकादमी उपलब्धियों के मामले में तो ज़्यादा सफल टीम नहीं रही, लेकिन टीम के दोनों सुपरस्टारों के कैरेक्टर ने इसे बहुत मनोरंजक टीम बना दिया है। उन्हें एक हील टीम होकर भी फैंस से प्यार मिलता आ रहा है। इस समय मैक्सिन डुप्री, चैड गेबल और ओटिस के बीच दूरियां बढ़ाने का काम कर रही हैं। गेबल और ओटिस की टीम को फैंस ने पसंद किया है, लेकिन इस बात को भी नकारा नहीं जा सकता कि गेबल एक सिंगल्स रेसलर के तौर पर बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं। अगर WWE गेबल को बड़ा सिंगल सुपरस्टार बनाना चाहती है तो फिलहाल ड्राफ्ट ही उन्हें ओटिस के से अलग करने का सबसे सही समय नज़र आता है। The damage control. जी हाँ दोस्तों, WWE में अब वीमेन सुपरस्टार के फैक्शन भी अपने विरोधियों को डोमिनेट करने लगे हैं। टैग टीम डिवीजन की बात करें तो द डैमेज कंट्रोल ने फीमेल रोस्टर के लिए नए मानक तय किए हैं और बेली को लीडरशिप में द डैमेज कंट्रोल ने एक टॉप हील टीम के रूप में अपनी विरासत कायम की। आपको याद दिला दें कि रेसलमेनिया उनतालीस से अगले रॉ एपिसोड में हुए टैग टीम मैच में बेली अपनी साथियों की मदद के लिए बाहर नहीं आई थी, जिसके बाद तीनों मेंबर्स के बीच संबंधों में खटास पड़ती देखी गई है। उनके सेगमेंट को देखने के बाद स्थिति स्पष्ट होने लगी है कि WWE Draft 2023 में द डैमेज कंट्रोल का अंत हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, WWE और रेसलिंग से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे YouTube channel S S live TV India को सब्सक्राइब करें और पास आए बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।